हेलो दोस्तों, आज की इस cdp के सीरीज़ में मैंने उन क्वेश्चन को लिया है जो आपके 30 दिसंबर 2021 के पेपर में पूछे गए हैं। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, अध्यापक किस तरह से रचनात्मक चिंतन को पोषित कर सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट है शिक्षार्थियों पर सतत रूप से निगाह रखकर। सेकेंड है प्रत्येक शिक्षार्थी से निपुणता से कुछ कम भी अपेक्षित न करना। थर्ड है शिक्षार्थियों को समस्याओं के समाधान के लिए भिन्न भिन्न तरीके अपनाने के अवसर देना। फोर्थ है शिक्षार्थियों के लिए बहुत ही कठिन गतिविधियों का चयन करके और उन्हें अनुसरण के लिए सख्त निर्देश देना। जैसा कि आप क्वेश्चन में देख पा रहे होंगे, अध्यापक किस तरह से रचनात्मक चिंतन को पोषित कर सकते हैं ये हमें बताना है। शिक्षार्थियों पर सतत रूप से निगाह रखकर, ये हमारा नहीं होगा। प्रत्येक शिक्षार्थियों से निपुणता से कम कुछ भी अपेक्षित न करना, दोस्तों ये भी हमारा बेस्ट ऑप्शन नहीं होगा। शिक्षार्थियों के लिए बहुत ही कठिन गतिविधियों, बहुत ही कठिन आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, चयन करके और उन्हें अनुसरण के लिए सख्त निर्देश, दोस्तों ये सब निगेटिव वर्ड है, ये हमारा होगा ही नहीं। यानी थर्ड ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, शिक्षार्थियों को समस्याओं के समाधान के लिए भिन्न भिन्न तरीके अपनाने के अवसर देना, ये हमारा कीवर्ड आप देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों हमारा जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। वह शिक्षिका जो ये मानती है कि उसकी कक्षा का प्रत्येक छात्र अधिक अध्ययन करने से अपना प्रदर्शन सुधारने में सक्षम है, बच्चों की सफलता का श्रेय किसको देती है? ऑप्शन फर्स्ट है बच्चों की योग्यता को, सेकंड है बच्चों के प्रयत्न को, थर्ड है बच्चों की घबराहट को, फोर्थ है आनुवंशिक रचना को। क्वेश्चन आप पढ़ पा रहे होंगे, वह शिक्षिका जो ये मानती है कि उसकी कक्षा का प्रत्येक छात्र अधिक अध्ययन करने से अपना प्रदर्शन सुधारने में सक्षम है, बच्चों की सफलता का श्रेय किसको देती है? बच्चों की योग्यता को नहीं दोस्तों, बच्चों की घबराहट को ये भी नहीं, आनुवंशिक रचना को ये भी नहीं, यानी बच्चों के प्रयत्न को देती है। ठीक है, यानी सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, बच्चे को किसी समस्या का समाधान ढूंढने में किस क्रम को अपनाना चाहिए? फर्स्ट है समस्या की पहचान, परिकल्पना बनाना, परिकल्पना का परीक्षण, आंकड़ों का संग्रहण। सेकंड है आंकड़ों का संग्रहण, परिकल्पना बनाना, परिकल्पना का परीक्षण, आंकड़ों का विश्लेषण। थर्ड ऑप्शन है समस्या को परिभाषित करना, समस्या का विश्लेषण करना, परिकल्पना बनाना, परिकल्पना का परीक्षण। फोर्थ है समस्या का विश्लेषण, आंकड़ों का संग्रहण, परिकल्पना बनाना, परिणाम की व्याख्या करना। तो दोस्तों इसका जो सही क्रम है उसे आपको बताना है, तो आप लोग आंसर करिए। दोस्तों इस सीरीज में मैं ये तो नहीं कहूँगी कि आपका ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोस्तों इस सीरीज के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप सारे क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इसमें कुछ ये नहीं बताना है कि आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आपके सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके रिपीट होते रहते हैं, तो आप लोग अपने आंसर करिए इसका। और दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ कर लें और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जहाँ जहाँ आप कर सकते हो।
तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा हमारा, आप फर्स्ट ऑप्शन देख पा रहे होंगे, समस्या की पहचान करना, परिकल्पना बनाना, परिकल्पना का परीक्षण, आंकड़ों का संग्रहण, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, यानी फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति कक्षा में सुविधा वंचित समूहों से आने वाले बच्चों को शामिल करने के लिए प्रभावशाली नहीं रहेगी? दोस्तों इसमें क्या पूछा है कि नहीं रहेगी, यानी हमें नहीं बताना है। फर्स्ट ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, कक्षा में होने वाली चर्चाओं में शामिल करने होने के अवसर देना, ये तो आपका होगा। विद्यालय की सभी गतिविधियों में बच्चों की सहभागिता सुनिश्चित करना, ये भी हमारा होगा। बच्चों की उपस्थिति और ठहराव की नियमित मॉनिटरिंग, ये भी हमारा होगा। फोर्थ है समूह संबद्धता के आधार पर पृथक पृथक बैठने की व्यवस्था करना, ये हमारा नहीं होगा, यानी फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रकाश, ध्वनि, स्पर्श और अन्य सांवेगिक जानकारी के प्रति अति संवेदनशीलता, संचारण में शाब्दिक क्षीणता और शाब्दिक अशाब्दिक होना, नित्य क्रमों पर अन्य व्यक्तियों को अति निर्भरता और दूसरों से नजर चुराना किन बच्चों के प्राथमिक लक्षण हैं? ऑप्शन फर्स्ट है श्रवण अक्षमता, सेकंड है बौद्धिक अक्षमता, थर्ड है स्वलीन स्पेक्ट्रम, फोर्थ है दृष्टि अक्षमता। दोस्तों जैसा कि आप क्वेश्चन समझ पा रहे होंगे, प्रकाश, ध्वनि, स्पर्श और अन्य सांवेगिक जानकारी के प्रति अति संवेदनशीलता, संचारण में शाब्दिक क्षीणता और अशाब्दिक होना, नियत क्रमों पर अन्य व्यक्तियों को अति निर्भरता और दूसरों से नज़र चुराना किन बच्चों के प्राथमिक लक्षण हैं? तो दोस्तों ये स्वलीन स्पेक्ट्रम जो हमारा थर्ड ऑप्शन है ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सी पोर्टफोलियो की विशेषता नहीं है? तो हमें इसमें विशेषता जो नहीं है उसे बताना है। फर्स्ट है पोर्टफोलियो समय विशेष के दौरान किए गए कार्यों को संकलित करता है और उसे विकासात्मक परिवर्तनों पर प्रकाश डालते हैं, ये तो है हमारा। सेकेंड है पोर्टफोलियो विद्यार्थियों को अभिकल्प करने, संग्रह करने और मूल्यांकन में संलग्न करते हैं, ये भी हमारा होगा। थर्ड है पोर्टफोलियो विद्यार्थी को स्वयं की अधिगम प्रगति के आकलन में संलग्न करने, स्वनियमितता को समुन्नत करते हैं, ये भी हमारा होगा। फोर्थ है पोर्टफोलियो में असम परीक्षण और क्विज होते हैं और अधिगम के उत्पाद को सुनिश्चित करते हैं। दोस्तों ये हमारा नहीं होगा, यानी ये तीनों हमारे गलत हैं, ये वाला सही होगा। हमसे हमें क्या बताना है यहाँ पे, जो विशेषता नहीं है उसे बताना है, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब हरजोत को अपने प्रदत्त कार्य में सितारा नहीं मिलता तो वह बहुत परेशान हो जाती है। अपने काम के संदर्भ में दी गई किसी भी आलोचनात्मक टिप्पणी के प्रति वह रक्षात्मक रुख अपनाती है। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा उपागम सबसे अधिक प्रभावकारी होगा? फर्स्ट है उसे रचनात्मक प्रतिपुष्टि देना और अपना काम दोहराने के लिए कहना। सेकंड है यह सुनिश्चित करना कि उसके हर प्रदत्त कार्य में सितारा मिले जिससे कि वह परेशान न हो। थर्ड है यह सुनिश्चित करना कि वो उसे उसके किसी भी प्रदत्त कार्य में कोई सितारा या पुरस्कार न मिले जिससे कि उसकी आदत न पड़े। फोर्थ है उसको किसी भी तरह की प्रतिपुष्टि न देना। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए फटाफट।
सेवन का आंसर करिए। जब हरजोत को अपनी प्रदत्त कार्य में सितारा नहीं मिलता तो बहुत परेशान हो जाती है। अपने काम के संदर्भ में दी गई किसी भी आलोचनात्मक टिप्पणी के प्रति वह रक्षात्मक रुख अपनाती है। इस संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा उपागम सबसे अधिक प्रभावी होगा? उसे किसी भी तरह की प्रतिपुष्टि न देना, ये तो नहीं होगा दोस्तों। यह सुनिश्चित करना कि उसके किसी भी प्रदत्त कार्य में कोई सितारा या पुरस्कार न मिले जिससे कि उसकी आदत न पड़े, ये भी हमारा बेस्ट आंसर नहीं होगा। यह सुनिश्चित करना कि उसके हर प्रदत्त कार्य में सितारा मिले जिससे कि वह परेशान न हो, ये भी हमारा बेस्ट आंसर नहीं है। यानी उसे रचनात्मक प्रतिपुष्टि देना और अपना काम दोहराने के लिए कहना, इन चार ऑप्शन में यही हमारा सबसे बेस्ट दिख रहा है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। प्याजे के सिद्धांत पर आधारित एक रचनावादी कक्षा में बच्चे किस तरह से सीखते हैं? ऑप्शन फर्स्ट है बड़ों को अनुसरण करके सीखते हैं, सेकंड है बड़ों द्वारा दी गई व्याख्याओं से सीखते हैं, थर्ड है पुरस्कार के लिए प्रयास से सीखते हैं, फोर्थ है स्वतः स्फूर्त गतिविधियों से सीखते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, थोड़ा नया क्वेश्चन देखने को मिल रहा होगा आपको। और दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट परेशान हैं, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? पियाजे के सिद्धांत पर आधारित एक रचनावादी कक्षा में बच्चे किस तरह से सीखते हैं? तो दोस्तों ये स्वतः स्फूर्त गतिविधियों से सीखते हैं। हमारा ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, बच्चा मैं पहले के इस हिस्से को पूरा नहीं कर पा रहा हूँ। अध्यापक यहाँ कौन सा टुकड़ा आना चाहिए क्योंकि ये बिल्ली के पैर हैं? बच्चा बोलता है पंजे। अध्यापक सही, कौन सा टुकड़ा पंजे जैसे दिखता है? बच्चा ये वाला। उपयुक्त बातचीत में सामाजिक अंतःक्रिया की किस विशेषता पर प्रकाश डाला गया है? फर्स्ट है अवलोकनात्मक अधिगम, सेकंड है विवरणात्मक अधिगम, थर्ड है पाठ, फोर्थ है संज्ञानात्मक संघर्ष। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप लोग बताइए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन थर्ड यानी पाठ जो आप पढ़ पा रहे होंगे, ये क्वेश्चन सॉरी ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया, नहीं ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक संस्थाएं हैं? फर्स्ट है स्कूल एवं पास पड़ोस, सेकंड है परिवार और संचार माध्यम, थर्ड है पास पड़ोस एवं शिक्षक, फोर्थ है परिवार एवं पास पड़ोस। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को देखकर ही आप समझ गए होंगे, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, ये क्वेश्चन आना ही आना है। निम्नलिखित में से कौन सी बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक संस्थाएं हैं? तो दोस्तों प्राथमिक संस्थाएं कौन सी है? परिवार एवं पास पड़ोस, यानी फोर्थ ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट होगा। तो दोस्तों ये थे आज के दस क्वेश्चन। कैसे लगे आप लोगों को? अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दस में से आप कितना करेक्ट कर पाए ये भी बताइएगा। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, अपना लव और सपोर्ट इसी तरह बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट नए सीरीज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए।